नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सविता। स्वागत है आपका SPN9news की खास पेशकश आज की बात। और आज की बात में हम बात करने वाले हैं कि यदि कन्हैया, क्योंकि मीडिया में इस समय चल रहा है कि कन्हैया कुमार को गुजरात में एंट्री करवा दी जाए तो क्या होगा, क्या बड़ा चेहरा उभर के आएगा, क्या कुछ कांग्रेस की राजनीति में बदला बदला दिखेगा। लेकिन यहाँ पर सवाल ये भी उठता है कि गुजरात में तो बहुत बड़े बड़े चेहरे हैं कांग्रेस की तरफ से जहाँ उतारे जा सकते हैं, यदि कन्हैया कुमार को himachal pradesh में उतरवा दिया जाए तो क्या कुछ खास देखने को मिलेगा। क्योंकि अभी देखा जाए तो कांग्रेस जो पार्टी है वो कहीं ना कहीं हर एक राज्य में ठंडी नजर आ रही है, तो इसका क्या कारण हो सकता है? himachal pradesh में कन्हैया कुमार एक नए चेहरे के रूप में साबित हो सकते हैं कि नहीं? दूसरी बात, गुजरात में तो कोई बड़ा चेहरा खड़गे को भी माना जा सकता है, क्योंकि खड़गे का जो है गुजरात से लगाव बहुत अच्छा रहा है आदिवासी वोट को देखते हुए। अगर तीसरी बात करें राजस्थान की, तो राजस्थान में अशोक गहलोत और सचिन पायलट की लड़ाई है, वहाँ पर इन दोनों में से किसी एक का चेहरा तो बनना ही है, ये तो खास बात है ही वहाँ की। लेकिन himachal pradesh यहाँ बीच में, क्योंकि तारीखों को घोषणा भी हो चुकी है लेकिन अभी तक कोई चेहरा सामने नजर नहीं आया है। प्रियंका गांधी वहाँ जाती हैं, रैलियाँ करती हैं, लेकिन कुछ खासा कुछ विशेष नज़र वहाँ पर नहीं आया है कांग्रेस पार्टी की तरफ से। तो आज हम बात यही करने वाले हैं कि क्या कन्हैया कुमार वहाँ बड़े चेहरे के रूप में साबित हो सकते हैं, या फिर कौन सा वो बड़ा चेहरा है himachal pradesh में जो काफ़ी अच्छा काम कर सकता है। इन सब मुद्दों को लेकर हम आज बात करने वाले हैं आज की बात पर। हमारे साथ मौजूद हैं अभी कशिश मैम, उनसे इस सब विषय के बारे में जानकारी लेंगे। मैम, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी। देखिए, यहाँ पर अगर मैं सबसे पहले कन्हैया कुमार की बात करूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि एक वो भी अभी एक यूथ नेता है और अगर हिमाचल में अगर वो जाते हैं तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा फ़ायदा यहाँ पर देखने को मिल सकता है। लेकिन देखिए, अगर कन्हैया कुमार के इतिहास को उठाकर देखा जाए, उनकी जितनी भी पास्ट हिस्ट्री रही है, तो उसको लेकर मैं ये कह सकती हूँ कि इतना ज़्यादा सपोर्ट नहीं उनको मिलेगा जिस तरीके से उनको आगे बढ़ाने की कोशिश यहाँ पर की जा रही है। और आपने ऋतिक यहाँ पर बात की कि क्या कोई और चेहरा यहाँ पर अच्छा साबित हो सकता है या नहीं, तो आप ये देखिए कि प्रियंका गांधी लगातार काम करती नजर आ रही है। काम तो उन्होंने उत्तर प्रदेश में भी किया था, लेकिन 2 सीटों पे सिमटती नजर आई थी।
दो सीटों पर सिमट गई, बिल्कुल।
और वहीं पर अगर अब देखा जाए हिमाचल में, तो यहाँ पर सचिन पायलट को भी स्टार प्रचारक के रूप में उतारा गया, तो कहीं ना कहीं ऐसा हो सकता है कि सचिन पायलट की वजह से यहाँ पर भी जो कांग्रेस पार्टी उनको फायदा देखने को मिल सकता है। कन्हैया कुमार इतना कुछ खास करते नजर नहीं आएंगे, भले वो गुजरात में रहे, दिल्ली में रहे या फिर अब हिमाचल में जाए। जी।
लेकिन कहीं ना कहीं एक सवाल उठता है कि सचिन पायलट तो राजस्थान से मतलब रखते हैं, उनको राजस्थान बड़ा पसंद है, इसी बीच की लड़ाई है गहलोत और सचिन पायलट की, तो himachal pradesh अगर उनको दे दिया जाता है तो फिर क्या लड़ाई शांत हो जाएगी ये?
देखिए, लड़ाई तो शांत नहीं होगी राजस्थान में जो सब चल रहा है, क्योंकि अभी यहाँ पर इंतजार है कि कब सीपी जोशी अपनी यहाँ पर चुप्पी तोड़ते नजर आएंगे।
बिल्कुल।
जब चुप्पी तोड़ेंगे उसके बाद ही देखना होगा अशोक गहलोत या फिर सचिन पायलट, इंतजार उस चीज़ का है। वो राजस्थान की जनता के लिए काम करना चाहते हैं। और आप देखिए ऋतिक, यहाँ पर अभी वो किसी पद पे नहीं है लेकिन वो तब भी काम करते नजर आ रहे हैं। अगर वहीं पर himachal pradesh में देखा जाए तो उनको काफी जगहों पे स्टार प्रचारक के तौर पर उतारा गया, उन्होंने वहां पे भी बेहतरीन काम किया। अशोक गहलोत हमेशा ये बात करते हैं कि उनका अनुभव नहीं है, जब तक वो काम नहीं करेंगे तो अनुभव कहाँ से आएगा। अगर वो हिमाचल में उतारे गए स्टार प्रचारक के रूप में तो वो अनुभव ही तो लेने गए, वहां पर एक्सपीरियंस ही तो गेन करेंगे, जनता के लिए ही तो काम करेंगे। तो यहाँ पर मैं कह सकती हूँ कि सचिन पायलट को जितना लोग राजस्थान में पसंद करते हैं, देश में भी काफी ज्यादा लोग उन्हें पसंद करते हैं। तो हिमाचल में काफी फायदा देखने को मिल सकता है सचिन पायलट की वजह से।
आपने अनुभव की बात की तो अभी अध्यक्ष पद का चुनाव हुआ था 17 तारीख को कांग्रेस के, और खड़गे बन चुके हैं अध्यक्ष, तो क्या क्या चुनौतियों का उनको सामना करना पड़ेगा?
जी
क्योंकि गुजरात में तो अभी तक कुछ खासा नजर नहीं आया है, लेकिन himachal pradesh में क्या चुनौती उनको देखने को मिल सकती है इस समय खड़गे को?
देखिए, यहाँ पर चुनौती सबसे पहले यही है, एक बार बार कहा जा रहा है खड़गे को लेकर कि वो एक रिमोट कंट्रोल की तरह काम करेंगे। सबसे बड़ी बात यही है, क्योंकि यहाँ पर जिस तरीके से गांधी परिवार का सपोर्ट उनको मिला था तो यहाँ पर ये कहा जा रहा था कि और आपको बता दूं मुख्तार अब्बास नकवी ने भी ये बात कही कि मुस्लिम बदला गया है और मालिक तो वही है। तो ये सबसे बड़ी चुनौती उनके लिए कि वो अपने बलबूते पे क्या काम करेंगे, क्या फैसले लेंगे, क्या या फिर वो उन्हीं पुरानी नीतियों के साथ चलते नजर आएंगे। ये सबसे बड़ी चुनौती है। और आप देखिए अभी अलग अलग जगह पे विधानसभा चुनाव होने, तो खड़गे के पास ये ऐसा समय है खुद को साबित करने का। उनके पास भी बहुत एक्सपीरियंस है, 50 साल से वो लगातार यहाँ पर राजनीति करते नजर आ रहे हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि उन्हें अपने खुद के फैसले लेने हैं, ना कि सोनिया और राहुल की उन्हें सुननी है। तभी आने वाले समय में एक बदलाव देखा जाएगा पार्टी में, वरना फिर से अगर उन्हीं नीतियों पर काम करेंगे तो हार का सामना ही करना पड़ेगा कांग्रेस पार्टी को।
जैसे ठीक है, थरूर अभी हार चुके हैं, लगभग उनको 1000 वोट से ज़्यादा तो मिली नहीं है कांग्रेस अध्यक्ष पद के चुनाव में।
जी
लेकिन यहाँ तक पर एक सवाल उठता है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी हमेशा बात करती है युवा चेहरा की, तो युवा चेहरा तो थरूर भी हैं, लेकिन युवा चेहरा होने के बावजूद भी ना तो वो गुजरात में दिख रहे हैं, ना ही वो himachal pradesh में दिख रहे हैं, ना ही वो राजस्थान में दिख रहे हैं।
जी
जबकि बात कन्हैया कुमार की भी की जा रही है, सचिन पायलट की भी की जा रही है, गहलोत की भी की जा रही है, और रघु शर्मा, तमाम बड़े बड़े नेता जो हैं वो यहाँ पर उतर कर आ रहे हैं, कहीं ना कहीं दिख रहे हैं उनकी। और खुद प्रियंका गांधी उतर रही हैं, सोनिया गांधी उतर रही हैं, राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं, तमाम सवाल यहाँ पर उठ रहे हैं। लेकिन पहला सवाल ये उठ रहा है कि थरूर युवा नेता होने के नाते अध्यक्ष पद को हार जाते हैं, लेकिन कहीं नजर नहीं आ रहे हैं, तो आपको क्या लगता है कि थरूर क्या इस्तीफा देते नजर आ रहे हैं या फिर थरूर युवा चेहरा होने के नाते हिमाचल में दिखेंगे?
देखिए, अगर इस्तीफे की बात हो रही है तो जब अध्यक्ष चुनाव हुआ था, जिस दिन रिजल्ट आने थे यानी कि 19 अक्टूबर को, तब भी ये कहा जा रहा था कि थरूर अब नाराजगी दिखाते नजर आ रहे हैं। ऐसा कहा जा रहा है कि थरूर और साथ ही साथ जो उनके समर्थक हैं वो कहीं ना कहीं यहाँ पर इस्तीफे की तरफ एक कदम बढ़ा सकते हैं और यहाँ पर दूसरी पार्टी की तरफ वो आगे बढ़ सकते हैं। थरूर बहुत ही बेहतरीन नेता है, युवा नेता है और यहाँ पर थरूर को इसलिए ही इंपॉर्टेंस नहीं दी गई इतनी, इसलिए ही समर्थन नहीं दिया गया क्योंकि कहीं ना कहीं ये लगा कि जब अगर वो अध्यक्ष बनते हैं तो यहाँ पर वो अपनी चलाएंगे, वो सोनिया गांधी और राहुल गांधी की नहीं सुनेंगे, जिसकी वजह से खड़गे को सपोर्ट किया गया ना कि थरूर को।
अपनी चलाएंगे बिल्कुल।
तो देखिए, यहाँ पर अगर इस्तीफा देते हैं तो कहीं ना कहीं कहा जा सकता है कि एक बहुत बड़ा झटका यहाँ कांग्रेस पार्टी को लगेगा होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले।
एक इस्तीफा की बात और आती है सोनिया गांधी को लेकर, कहा जा रहा है कि अध्यक्ष पद पर सोनिया गांधी रहीं और राहुल गांधी भी रहे, लेकिन अब सोनिया गांधी की जो है उम्र राजनीति को कगार दे रही है, मतलब कहा जा रहा है कि हो सकता है कि सोनिया गांधी अब इस्तीफा देंगी। अगर सोनिया गांधी इस्तीफा देती हैं तो क्या himachal pradesh, गुजरात चुनाव और राजस्थान चुनाव में खासा फर्क पड़ेगा? क्योंकि राजनीति का अनुभव तो है खड़गे को, लेकिन कहा जा रहा है कि कठपुतली के तौर पर वो काम करेंगे, जो रिमोट कंट्रोल होगा वो अभी भी परिवारवाद की राजनीति में तब्दील हो जाएगा।
जी जी।
तो परिवारवाद की राजनीति क्या खत्म होगी? और दूसरा सवाल मेरा ये था कि सोनिया गांधी क्या इस्तीफा देंगी?
देखिए, सोनिया गांधी को इस्तीफा दे देना चाहिए। अगर वो अभी भी किसी न किसी पद पर दिखाई दे रही है लोगों को, तो उन्हें इस्तीफा देकर यहाँ से पार्टी को टाटा बाय बाय ज़रूर कर देना चाहिए, क्योंकि अब उनको समझ जाना चाहिए कि जो आपकी नीतियाँ थी, जो गांधी परिवार की नीतियाँ सालों से चलती आ रही थी, अब वो किसी काम की नहीं रही है। अगर आपको एक स्ट्रॉन्ग विपक्ष के रूप में खुद को उतारना है तो आपको एक नई सोच की ज़रूरत है, यहाँ पर नए आइडिया की ज़रूरत है। और कहीं ना कहीं अगर खड़गे यहाँ पर अपनी सोच रखते हैं, जिस तरीके से उन्होंने सांसद रहकर, विधायक रहकर, बहुत सारे पदों पर रहकर वो सारी चीज़ें फॉलो की, तो आने वाले समय में वो चीज़ सही साबित हो सकती है। और आपने यहाँ पर जिस तरीके से आपका दूसरा सवाल मैं जानना चाहूंगी ऋतिक, आपका क्या था?
दूसरा सवाल मेरा ये था कि क्या बढ़िया, अगर वो चली जाती है इस्तीफा देकर तो himachal pradesh में क्या बड़ी चुनौतियां देखने को मिल सकती हैं, खड़गे क्या उसको संभाल पाएंगे?
जी
क्योंकि मैंने आपसे ये कहा था कि जो रिमोट कंट्रोल है वो रिमोट कंट्रोल आज भी गांधी परिवार के हाथ में है, तो क्या परिवारवाद की राजनीति खत्म होगी?
जी। देखिए, अगर यहाँ पर मैंने वही बात की, अगर खड़गे यहाँ पर खुद के हिसाब से अगर फैसले लेते हैं तो मैं कह सकती हूँ साफ बात में कि जो परिवारवाद की जो राजनीति चलती आ रही है वो खत्म होगी, क्योंकि ये बहुत बेहतर हुआ कि राहुल गांधी अध्यक्ष के पद के लिए नहीं उतरे। अगर वो उतरे तो परिवारवाद की राजनीति जो थी वो लगातार इसी तरीके से चलती रहती। रही बात हिमाचल की, राजस्थान की और बाकी जगह गुजरात के होने वाले चुनावों को लेकर, तो देखिए यहाँ पर एक नई सोच की जरूरत है, यूथ नेता की जरूरत है यहाँ पर। वो गुजरात ही क्यों ना, वो राजस्थान ही क्यों ना, वो हिमाचल ही क्यों ना, अगर यूथ लोगों को आगे करती है पार्टी, तभी मैं कह सकती हूँ कि पार्टी को फायदा। अगर एक बार फिर से 80, 90, 80, 70 साल के लोगों को आगे करेगी पार्टी, तो फिर आप ये सोच लीजिए कि हार ही देखनी पड़ेगी।
तो मैम का कहना है कि युवा सोच और युवा नेता को आगे करने की ज़रूरत है, क्योंकि गुजरात, himachal pradesh और राजस्थान में जो जिस तरीके की तस्वीर सामने आ रही है वो कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए तो ताकतवर है, लेकिन कांग्रेस को कमज़ोर कर रही है। अगर कांग्रेस ऐसी ही कमज़ोर होती रही तो 70 साल की राजनीति यूं ही धूमिल हो जाएगी। और यहाँ पर मजबूत विपक्ष होना भी ज़रूरी है। अगर मजबूत विपक्ष खत्म हो जाएगा कांग्रेस, तो यहाँ पर आम आदमी पार्टी एक मजबूत विपक्ष के तौर पर उतरेगा और गुजरात में कई सारी सीटों को लेकर आ सकता है। तो ये तमाम सवाल थे आज की बात में कि himachal pradesh में अगर कन्हैया कुमार उतरेंगे तो क्या बड़ी तस्वीर और क्या बड़ी राजनीति देखने को मिल सकती है। तो मैम ने इसको साफ किया। बाकी आज की बात में सिर्फ इतना ही, आगे फिर तमाम मुद्दों पर बात करेंगे। देखते रहिए SPN9news। बहुत शुक्रिया।